Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। फ्रेंड्स, फाइनली आप लोग जो डिमांड कर रहे थे ना दोस्तों, आज अगेन एक आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट video लेकर आ चुका हूं जो कि आपको टेंथ स्टैंडर्ड के बोर्ड एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प होने वाला है। और जो टॉपिक है दोस्तों आज का वो है how to score good marks in the writing skill, one of the most hottest topic जो आप लोग डिमांड कर रहे थे। जैसे कि आपको जानते होंगे कि हमने कुछ दिन पहले आपको इंग्लिश जो सब्जेक्ट है उसका राइटिंग स्किल्स के बारे में बताया था कि इंग्लिश के राइटिंग स्किल्स में क्या-क्या होता है। हमने आपको बताया था स्पीच आते हैं, एस्से आपको पूछा जाता है, ठीक है ना, डायलॉग राइटिंग होता है, रिपोर्ट राइटिंग होता है, ऐसे कई सारे चीजें हमने आपको बताए थे और उसके क्या-क्या वेटेज होते हैं, कितने मार्क्स के पूछे जाते हैं, कौन से क्वेश्चन नंबर में पूछे जाते हैं, इसका ऑलरेडी एक video मैंने बनाया हुआ है, हमारे video सेक्शन में जाके आप चेक कर सकते हो, ठीक है। लेकिन उस video के कमेंट सेक्शन में मैंने देखा बहुत सारे ये बच्चे डिमांड कर रहे थे और मैंने पूछा भी था आपसे कि क्या आपको बाकी अदर लैंग्वेजेस यानी हिंदी और मराठी इनके भी राइटिंग स्किल्स के बारे में कुछ चीजें जाननी है। तो आपने बहुत अच्छा कमेंट किया था कि सर हमें तीनों लैंग्वेज के बारे में बताओ कि हम राइटिंग स्किल्स में कैसे बेहतरीन से बेहतरीन मार्क्स लेकर आ सकते हैं। तो आज का टॉपिक दोस्तों वही है कि how to score good marks in the writing skill. तो आज कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स आपको मैं देने वाला हूं और अगर आप ये टिप्स फॉलो कर लेते हो तो डेफिनेटली आपके राइटिंग स्किल्स में बहुत अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। और लैंग्वेजेस में क्या होता है, राइटिंग स्किल्स में अच्छे मार्क्स निकाल लोगे तो ऑटोमेटिकली लैंग्वेजेस में भी अच्छे से मार्क्स आ जाते हैं। क्लियर है? तो चलिए बात करेंगे। तो आज हम लोग सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हम लोग बात कर रहे हैं ऑल लैंग्वेजेस, यानी कि एक ही ये video में तीनों लैंग्वेजेस के बारे में बताने वाला हूं, यानी कि हिंदी में भी, इंग्लिश में भी और मराठी में भी, ये तीनों लैंग्वेज जो आपके मेन लैंग्वेजेस हैं इनमें आप ऐसी क्या स्ट्रैटेजी को फॉलो करो जिसमें आप बहुत अच्छी तरीके से राइटिंग स्किल्स में मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको एक पर्सनल एडवाइस देना चाहता हूं। ये पर्सनल एडवाइस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बारे में जल्दी कोई बात नहीं करना चाहता है। तो my personal advice क्या है, मेरा पर्सनल एडवाइस? तो सबसे पहले अगर मैं आपको बात बताऊं, बहुत सारे टीचर्स एंड बहुत सारे ऐसे लोग आपको मिलेंगे, एडुकेटर्स ऐसे मिलेंगे जो हमेशा बोलते हैं कि आपको ना सबसे पहले राइटिंग स्किल्स को अटेम्प्ट करना चाहिए। आपको सबसे पहले क्या करना चाहिए, राइटिंग स्किल्स को अटेम्प्ट करना चाहिए। जैसे कि question number one, question number two होते हैं ना, तो आपको सबसे पहले आप जानते हो कि कोई भी आप लैंग्वेज का पेपर उठा के देख लो तो सबसे पहला क्वेश्चन जो होता है वो पैसेज का होता है। जैसे आप जानते हो पैसेज होता है, उसके बाद उसमें ग्रामर पूछते हैं, एंड में आपका जो क्वेश्चन होते हैं वो सभी राइटिंग स्किल्स के क्वेश्चन होते हैं। तो हमेशा बहुत सारे लोग बोलते हैं कि राइटिंग स्किल्स में ज्यादा वेटेज होते हैं, तो सबसे पहले आप क्या करो, राइटिंग स्किल्स को अटेम्प्ट कर लो। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूं दोस्तों कि आपको हमेशा हमेशा राइटिंग स्किल को एकदम लास्ट में ही अटेम्प्ट करना है, अटेम्प्ट इन द लास्ट. क्यों बोल रहा हूं, इसके पीछे का एक, एक जस्टिफाई करूंगा मैं आंसर को। ये जो मेरा सजेशन है आपके लिए, मैं हवा में बात नहीं कर रहा हूं, मैं इसको जस्टिफाई करूंगा और ये आप लोग को डिसाइड करना है कि मैं सही बोल रहा हूं कि गलत बोल रहा हूं, करेक्ट है। तो सबसे पहली बात, अगर आप राइटिंग स्किल्स को सबसे पहले अटेम्प्ट करते हो तो मुझे एक बात बताओ, राइटिंग स्किल्स का मतलब क्या होता है? इसमें एस्से राइटिंग हो जाती है, रिपोर्ट राइटिंग हो जाता है, स्पीच राइटिंग हो जाता है, आपको एकदम ऐसे दिमाग लगा के लिखना पड़ता है, मतलब आपके अंदर से वो आना चाहिए ना। तो मतलब एकदम आप फुल एनर्जेटिक रहोगे। सबसे पहले तो एग्जाम जब लिखने जाते हो तो सबसे पहले एकदम फुल एनर्जेटिक रहोगे, फुल एनर्जेटिक रहोगे तो यार आपके अंदर से बहुत सारे धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ थॉट्स निकलेंगे। एंड वो जब थॉट्स निकलेंगे दोस्तों तो मुझे बात बताओ कि जब भी आप उसको लिखोगे तो बहुत ज्यादा टाइम ले लोगे आप, बहुत ज्यादा टाइम ले लोगे। एंड टाइम कंज्यूमिंग होने की वजह से आपने बहुत ज्यादा टाइम ले लिया। समझ लो कि यार आपने राइटिंग स्किल्स में बहुत ज्यादा टाइम ले लिया एंड बाद में पता चला कि जो बाकी के क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट कर रहे थे उसके लिए बिल्कुल कम समय रह गया है, क्योंकि यार ज्यादातर लोग गलतियां यही कर देते हैं, सबसे पहले राइटिंग स्किल्स अटेम्प्ट करते हैं, पूरा आधा से ज्यादा टाइम उनके राइटिंग स्किल्स में चले जाता है, बचा कुचा जो टाइम होता है उसमें वो फटाफट फटाफट पैसेज में से आंसर ढूंढने की कोशिश करते हैं, जो कि वो ढूंढ नहीं पाते हैं, और उसके वजह से राइटिंग स्किल में तो थोड़ा अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे लेकिन बाकी का पेपर खराब हो गया। तो हमें ओवरऑल सिर्फ ये नहीं बताना है ना कि आपको राइटिंग स्किल में अच्छे मार्क्स चाहिए, मैं यहां पे आपको ये बताने आया हूं कि राइटिंग स्किल में अच्छे मार्क्स तो लाना ही है, लेकिन पूरे ओवरऑल पेपर में लैंग्वेज के उसमें भी कैसे अच्छे मार्क्स लाना है वो भी मैं आपको बता रहा हूं। इसीलिए मेरा आपसे सजेशन ये है कि कभी भी आप राइटिंग स्किल को लास्ट में ही अटेम्प्ट करो, चाहे वो लेटर हो, चाहे वो आपका स्पीच राइटिंग हो, रिपोर्ट राइटिंग हो, एस्से हो, कोई भी चीज हो, उसको आपको लास्ट में अटेम्प्ट करना है। उससे यह होगा कि आपने सबसे पहले अगर पैसेज को अटेम्प्ट किया है, क्योंकि आप जानते हो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनना। सबसे पहले अगर आपने पैसेज को अटेम्प्ट किया है तो आपने अगर भर भर के आंसर लिख दिया पैसेज में, क्योंकि आप देखो बहुत सारी चीजें लर्न करके भी जाते हो पैसेज रिलेटेड चीजें, ठीक है ना, तो आपको आ गया तो आप इसको फटाफट से लिख दोगे, लिख दोगे, ठीक है मैं मान गया लिख लोगे। एंड लिखने के बाद क्या होता है, जो एग्जामिनर होगा यानी कि जो पेपर चेक करता है वो देखेगा कि यार इसने बहुत अच्छे से पैसेज लिखा हुआ है, इसका आंसर बहुत करेक्ट है, वहां पे वो करेक्ट दे देगा। अगर दो मार्क्स का होगा, तीन मार्क्स का होगा, जो भी होगा, जितने भी मार्क्स का होगा, जनरली एक क्वेश्चन एक मार्क्स के आते हैं ना पैसेज में, एक क्वेश्चन ऐसे बहुत सारे मल्टीपल क्वेश्चन होते हैं, तो एक में से एक, एक में से एक, ऐसा आपको मार्क्स देते जाएगा। क्यों? आपको यहाँ पे पैसेज में से आपने ढूंढ के आराम से आंसर लिख लिया, और ज्यादातर लोगों के ऐसे ही होंगे, ज्यादातर लोगों के जो आंसर होंगे पैसेज वाले वो सेम ही होंगे, तो उसके दिमाग में वही चल रहा होगा, तो फटाफट वो टिक करके मार्क्स देके जाएगा। और इससे क्या होगा, इससे यह होगा कि आप उनके नजर में एक अच्छे स्टूडेंट बन जाओगे, क्योंकि एग्जामिनर जो पेपर चेक करता है उनका एक माइंडसेट होता है, और वही अगर आप गलती करते हो और पहले सबसे पहले अगर राइटिंग स्किल लिखते, जो कि नहीं करना चाहिए, तो सबसे पहले लोग राइटिंग स्किल लिखते तो क्या होता, सबसे पहले वो एक एस्से लिख दे, समझ लो एस्से लिख दिया, राइटिंग स्किल्स में रिपोर्ट लिख दिया, स्पीच लिख दिया, तो क्या होता है इसमें बहुत सारे मिस्टेक्स होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि हमेशा हमेरा, हमारा जो इंग्लिश होगा वो प्रॉपर नहीं निकलेगा, हिंदी जो होगा वृत्तांत जो हम लोग लिखते हैं, ठीक है ना, हिंदी मराठी में वृत्तांत लिखते हैं हम लोग, ये बराबर होगा कि जरूरी क्या मार्क्स थोड़े बहुत कटते ही हैं उसमें, एकदम परफेक्ट तो होगा नहीं। तो यहां पे अगर आपके मिस्टेक्स निकलने लगेंगे तो आपका समझ लो चार में से वहां आपको, आपको तीन देना रहेगा तो वो दो देके जाएगा, क्योंकि आपके पहले ही मिस्टेक्स हो गए। एंड जब पहले ही आपके पेज पे, पहले ही पेज पे आपके मिस्टेक्स दिखने लगेंगे तो एग्जामिनर क्या बोलेगा, अरे ये तो एवरेज स्टूडेंट है, ये तो नॉर्मल स्टूडेंट है, तो आपको नॉर्मल ट्रीट करेगा। और आपके इसके बाद के पेज पे जो भी आपने लिखा होगा उसके दिमाग में क्या रहेगा, अरे ये तो नॉर्मल स्टूडेंट है, तो उसके हिसाब से वो मार्क्स देगा। लेकिन अगर पहले पेज में आपने पैसेज लिखा हुआ है, सब चीज परफेक्ट है और फुल मार्क्स आपको पहले दूसरे पेज में मिल रहे हैं, तो उसके दिमाग में एक मिल जाएगा कि ये बंदा स्कॉलर है, इसको अच्छे मार्क्स देने चाहिए। और ये एक मेंटालिटी होती है पेपर चेक करवाने वाली की, और ये मैं आपको दावे के साथ बोल सकता हूं। क्लियर है? तो इसीलिए मेरा सजेशन यही रहेगा, पहला तो टाइम की कमी की वजह से, एंड दूसरा जो आपका प्रेजेंटेशन होता है और जो आपका माइंडसेट होता है पेपर चेक करने वाले का, उसको आपको पकड़ना है। दैट्स वाई आपको सबसे पहले राइटिंग स्किल नहीं लिखना है, सबसे पहले आपको पैसेज को लिखना है, उसके बाद लास्ट में आप राइटिंग स्किल्स को अटेम्प्ट करोगे। ठीक है, क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा बात कर लेते हैं कि आप और क्या स्ट्रैटेजी अपना सकते हो ताकि आप अच्छे मार्क्स स्कोर कर सको। ये तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलो आगे बात कर लेते हैं फटाफट से। ठीक है, चलिए अब देखो एक चीज जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था यहाँ पे कि आपका जो राइटिंग स्किल्स है, जो मैंने आपको बात बताया, तो राइटिंग स्किल्स में और भी बहुत सारी चीजें होती है। जैसे कि आप जानते हो कि कोई भी चीज है तो उसमें ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज लिखना मत भूलना, जो कि होता है कोट्स। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं, कोट्स नहीं लिखते हैं। कोई भी कोट्स हो सकता है, इंग्लिश में बहुत सारे कोट है, हिंदी में बहुत सारे डायलॉग है, मराठी में बहुत सारे हैं। तो आप इन चीजों को याद करके जाओ, जो भी टॉपिक्स होंगे। और मेरे पास कुछ ऐसे एवरग्रीन टॉपिक्स हैं, ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं जिनमें से आपके एग्जाम में जो राइटिंग स्किल्स होंगे वो आएंगे ही आएंगे, ये मैं आपको बताऊंगा। और क्या आप चाहते हो, क्या आप लोगों को चाहिए, तो मैं आपको तुरंत से बना के दे दूंगा, अगला वीडियो मैं उसके ऊपर ही बना दूंगा। तो प्लीज मुझे कमेंट करना, कुछ इंपॉर्टेंट मेरे पास है, एवरग्रीन है, मतलब हमेशा पूछेंगे, उसमें से ही पूछेंगे, नक्की पूछेंगे। ठीक है, तो please comment in the comment box and मैं उसका वीडियो अलग से मैं बना दूंगा अगर आप चाहोगे तो। प्लीज कमेंट कर देना। ठीक है, फटाफट से कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए। तो कोट्स की हम लोग बात कर रहे हैं दोस्तों, तो बहुत सारे ऐसे कोट्स होते हैं। कोट्स यानी कि क्या होता है हिंदी में, मुहावरा, मुहावरा बोलते हैं, तो मुहावरा बहुत सारी चीज हो सकता है। ठीक है, अब जैसे कुछ पोयम आपको याद होगा, कुछ इंपॉर्टेंट आपने हिंदी में कुछ पढ़ा होगा, तो पोयम उसमें घुसा दो, रिलेट होना चाहिए, इन्वायरमेंट के रिलेटेड कुछ चीज होना चाहिए। जैसे इंग्लिश में सेव इन्वायरमेंट, ठीक है ना, सेव प्लैनेट, सेव लाइफ, इस प्रकार से कुछ चीजें आपको याद करनी होगी। तो मैं कुछ इंपॉर्टेंट आपको ये दे दूंगा, एवरग्रीन टॉपिक्स दे दूंगा, उसके रिलेटेड आप कोट्स को घर पे से चाहे रट्टा मार के आओ, चाहे कुछ भी आओ, लर्न करके आना। उससे क्या होगा, इंप्रेशन क्रिएट होगा। आप जब अपनी स्पीच की शुरुआत कर रहे होंगे तो पहला लाइन आपने कोट लिखा है, बहुत ही सुंदर कोट लिखा है आपने, ठीक है, अगर आपने बहुत ही सुंदर कोट लिखा हुआ है, save save environment save life, जैसे इन्वायरमेंट का कोई टॉपिक आ गया समझ लो, और ये भी हॉट टॉपिक है, इन्वायरमेंट के ऊपर बहुत सारे राइटिंग स्किल्स के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, निबंध वगैरह, रिपोर्ट राइटिंग वगैरह, या फिर ऐसे लिखे जाते हैं, पूछे जाते हैं। सेम हिंदी और मराठी में भी यही बोल रहा हूं मैं, मराठी में भी आप देखोगे तो इन्वायरमेंट, ठीक है, इसके ऊपर जरूर से पूछ सकता है, ठीक है ना। अब यहां पे जो मैं बता रहा हूं कि समझ लो मैंने लिखा एक टॉपिक, एक कोट लिखा, मुहावरा जो हम लोग बोलते हैं ना स्टार्टिंग में, तो save environment, save environment save life, ये मैंने लिख दिया। तो इससे क्या बेनिफिट मिला यार, शुरुआत में इसने कोट लिखा हुआ है, यानी कि जो चेक पेपर चेक करने वाला व्यक्ति होगा उसने देखा कि अरे यार शुरुआत में इसने कोट लिखा हुआ है, यानी कि ये बंदा जो है वो दूर दृष्टि वाला है, इसके पास कुछ कहावत है, कुछ कोट्स है, वो कोट्स से बहुत अच्छा फील होता है। एंड उसके बाद बीच में आप जो भी लिख रहे हो, मतलब अच्छे से ही लिखे ना, जो भी लिखोगे तो अच्छे से आप लिख रहे हो, और उसके बाद बीच में भी एक कुछ डायलॉग पंच लाइन ऐसा कुछ मार रहे हो तो डेफिनेटली बहुत अच्छा लगता है, ठीक है ना। तो ये सब चीज आप सेम हिंदी में कर सकते हो। कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं, वातावरण, इन्वायरमेंट वातावरण हो गया, ठीक है, जवान हो गए, जय जवान जय जवान जय किसान, इस प्रकार के कई सारे डायलॉग्स होते हैं, उसको याद कर लेना। मैं टॉपिक्स आपको नेक्स्ट video में बता दूंगा कि कौन कौन से हॉट टॉपिक्स है, कौन कौन से एवरग्रीन टॉपिक्स है जो हमेशा पूछे जाते हैं राइटिंग स्किल्स के ऊपर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि आपको कोट्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और लोग बहुत सारी गलतियां ये करते हैं कि कोट्स नहीं लिखते, सिंपल सा भर भर के एक पेज लिख के आ जाएंगे। राइटिंग स्किल में स्पीच लिखना होगा, एक पेज भर के आ जाएंगे, लेकिन उसमें कोट्स कुछ था ही नहीं, कुछ पंचलाइन था ही नहीं, तो बोरिंग लगेगा। तो बोरिंग नहीं होने देना, ताकि एग्जामिनर आपको यहां पे आप बोरिंग लिखोगे तो चार में से ज्यादा से ज्यादा आपको दो मार्क्स देके जाएगा, लेकिन आपने कोट्स लिखा होगा तो वो कोट्स एक्स्ट्रा लिखने की वजह से हो सकता है वो चार में से आपको तीन देके जाए, और फुल मिलने के भी चांसेस होते हैं, लगभग 3.5 भी मिल गया, मतलब बहुत अच्छे मार्क्स मिल रहे हैं आपको राइटिंग स्किल में। तो ये सब चीज आपको ध्यान में रख लेना है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको हेल्प करेगा तीनों लैंग्वेज के लिए, हिंदी और इंग्लिश और मराठी के लिए। लेकिन मुझे आप लोग कॉमेंट करना, देखो आज का video तो मैं इतना ही बनाना चाह रहा था क्योंकि ये मेरा पर्सनल सजेशन है आपके लिए, ये आप लोग अगर फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपको पता चलेगा। और ये करके देखना दोस्तों, ये जरूर से आप करके देखना, ठीक है ना। छोटा सा video था, जरूर से करके देखना, आपको समझ में आ गया होगा तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो हम एवरग्रीन टॉपिक्स की बात कर रहे थे उसके रिलेटेड आपको अगर एक video चाहिए अलग से तो प्लीज कमेंट कर देना, मैं उसके ऊपर एक video बना दूंगा। और इसी के साथ आज का video मैं समाप्त करता हूं। छोटा सा video था, हेल्प किया होगा उम्मीद करता हूं आप लोग को। मेरा एक्सपीरियंस जो भी है, ठीक है ना, कुछ स्टूडेंट्स के रिकमेंडेशन की वजह से मैंने ये video बनाया, तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग को भी हेल्प करेगा। तो प्लीज अगर ये video आपको पसंद आया होगा तो Like कर देना, दोस्तों के साथ शेयर करो जो भी दसवीं में इस वक्त है, चाहे आपके फ्रेंड्स हो, रिलेटिव्स हो, फैमिली मेंबर्स हो, सबको शेयर कर देना इस video को। फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो जरूर से हमारे चैनल को भी subscribe कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू video में, तब तक के लिए thank you and good bye.